छत्तीसगढ़ में सत्ता में आने के बाद से नई bjp सरकार की बुलडोजर कार्रवाई चर्चा में है। हाल ही में रायपुर में नॉनवेज की दुकानें और होटलों को बुलडोजर से ढहा दिया गया। वहीं अब सूबाई सरकार ने माओवादियों के मुजस्समे को भी तोड़ने के लिए बुलडोजर का इस्तेमाल किया है।
छत्तीसगढ़ में 3 दिसंबर को आए चुनाव नतीजे में bjp को जीत मिली। इसके अगले ही दिन राजधानी रायपुर में तजावुजात हटाने के लिए बुलडोजर से तोड़फोड़ की गई। 5 दिसंबर को दुर्ग और बिलासपुर शहर में भी ऐसी ही कार्रवाई शुरू हो गई और भारी बारिश के बीच ये सिलसिला जारी रहा। अब बुलडोजर घने जंगलों वाले इलाकों में भी पहुंच गया है। सोमवार को माओवाद मुतासिर सुकमा जिले के सलातोंग गांव के बीचों बीच बने माओवादियों का मुजस्समा बुलडोजर से तोड़ दिया गया। पुलिस के मुताबिक नक्सल ऑपरेशन के अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक प्रभात कुमार की कयादत में बड़ी तादाद में पुलिस जवान सलातोंग गांव पहुंचे और गांव के बीच बनाए गए माओवादियों के मुजस्समे को जेसीबी से मिसमार कर दिया। बता दें कि छत्तीसगढ़ में bjp को बड़ी बहुमत मिलने के 2 दिन बाद ही गैर कानूनी दुकानों पर बुलडोजर एक्शन शुरू हो गया। रायपुर के छोटापारा और बैजनाथ पारा में नॉनवेज की दुकानें और होटलों को बुलडोजर से ढहा दिया गया। बताया ये भी जा रहा है कि सड़क के किनारे बनी करीब 50 दुकानों को तोड़ दिया गया। बता दें कि छत्तीसगढ़ पुलिस ने ये कार्रवाई की है।
ज्ञानवापी केस में इलाहाबाद हाईकोर्ट से muslim फरीक को बड़ा झटका लगा है। अदालत ने टाइटल सूट को चुनौती देने वाले muslim फरीक की सभी 5 दरख्वास्त खारिज कर दी है। ये फैसला जस्टिस रोहित रंजन अग्रवाल की सिंगल बेंच ने सुनाया है।
आपको बता दें कि muslim फरीक ने हिंदू फरीक के 1991 के मुकदमे को चुनौती देते हुए इलाहाबाद हाईकोर्ट में दरख्वास्तें दाखिल की थी, जिन्हें कोर्ट ने खारिज कर दिया है। अंजुमन इंतजामिया कमेटी और यूपी सुन्नी सेंट्रल वक्फ बोर्ड ने इलाहाबाद हाईकोर्ट में 1991 में वाराणसी की अदालत में दायर असल मुकदमे की असल मुकदमे की बरकरारी को चुनौती दी थी। इस केस में 8 दिसंबर को ही इलाहाबाद हाईकोर्ट ने सुनवाई पूरी होने के बाद फैसला महफूज रख लिया था। कुल 5 दरख्वास्तों पे सुनवाई चल रही थी, जिसमें से 2 दरख्वास्तें सिविल याद की बरकरारी और 3 दरख्वास्तें एएसआई सर्वे हुक्म के खिलाफ थी। 2 दरख्वास्तों में 1991 में वाराणसी की जिला अदालत में दायर असल मुकदमे की बरकरारी को चुनौती दी गई थी। 3 दरख्वास्तों में अदालत के परिसर के सर्वे के हुक्म को चुनौती दी गई थी। बताते चले कि वाराणसी के मशहूर ज्ञानवापी मस्जिद केस में कल वाराणसी की जिला अदालत में एएसआई ने सर्वे रिपोर्ट पेश की। रिपोर्ट को सफेद रंग के सीलबंद लिफाफे में पेश किया गया। इससे पहले muslim फरीक ने कोर्ट में याचिका देते हुए मांग की थी कि रिपोर्ट को सीलबंद लिफाफे में पेश किया जाए। 21 दिसंबर को दरख्वास्त गुजार को सुप्रीम कोर्ट के हुक्म की कॉपी के साथ एएसआई रिपोर्ट की कॉपी भी दी जाएगी।
मुल्क में मुसलमानों और दलितों के खिलाफ फैल रही नफरतों को लेकर दिल्ली के ऐवान गालिब इंस्टीट्यूट के ऑडिटोरियम में भारतीय muslim पंचायत के उन्वान से एक मीटिंग की गई। ये मीटिंग सेव कॉन्स्टिट्यूशन तंजीम के बैनर तले की गई, जिसकी सरपरस्ती सुप्रीम कोर्ट के सीनियर एडवोकेट महमूद प्राचा और मौलाना तौकीर रजा खान ने की। मीटिंग में मुल्क की अलग अलग रियासतों से muslim दानिश्वर लोग मौजूद रहे, जिन्होंने अपने अपने मौजूदा वक्त को लेकर अपने ख्याल पेश किए।
पिछले दो तीन सालों के अंदर ऐसी घटनाएं हुई हैं कि जब जब भी इस देश का दलित और muslim एक मंच पर आने के लिए तैयार हुआ है तो तब तब ही इस देश की सरकार और यहाँ का सुप्रीम कोर्ट को झुकना पड़ा है।
वहीं इस मीटिंग में हाफिज जुनैद की वालिदा भी मौजूद रहीं। उन्होंने अपना दर्द लोगों के सामने बयां किया। आपको बता दें कि हाफिज जुनैद की मॉब लिंचिंग की गई थी और जुनैद को अभी तक कोई इंसाफ नहीं मिला है।
हाफिज जुनैद की वालदा हूँ मैं, मेरा नाम सायरा है। 2017 में छठा महीना 22 तारीख को मेरा बेटा का इंतकाल हुआ और उसी दिन आंसू मैं दर दर की ठोकर खा रही हूँ। कई तरह मेरा बेटा के लिए इंसाफ मिल जाए, लेकिन आज तक कोई इंसाफ ना है। तीन तीन जगह केस चल रहे हैं और जावे हैं और आ जावे हैं, जावे हैं और आ जावे हैं। वह केस की टेंशन में और उन्हीं बातन सु जैसे घर में हुए हैं कि इतने खून गए हैं, खून गए हैं, इतना दिन हो गए, वाई की वजह से मेरा बेटा साढ़े अठारह साल को है, बिल्कुल दीवाना हो गो है।
इस मीटिंग में मौलाना तौकीर रजा खान और महमूद प्राचा ने क्या कहा, सुनवाते हैं।
जिसको सरकार ने बार बार रोका, इसलिए ये दबाव डाल रहे थे हम पे कि सिर्फ मुसलमानों की आवाज़ उठाओ तो हम लोग हर तरह की मदद करेंगे, और अगर आप मुसलमानों के साथ S C, S T, O B C, minority सबकी आवाज़ उठाओगे तब हम आपको नहीं करने देंगे। सरकार अपने वादे पे खरी उतर रही है। कोर्ट में भी उन्होंने पूरी ताकत लगा के कोर्ट को भी ये बोला कि दस हज़ार से ज़्यादा लोग नहीं होने चाहिए, वो बंदिश लगाई। और उसके बाद जो स्पेशल सेल की रिपोर्ट्स आ रही थी और जो दूसरी रिपोर्ट्स भी आ रही थी हमारे पास भी कि दस हज़ार से ज़्यादा होंगे, हम कंटेम्प्ट नहीं करना चाहते थे।
आज हमारे पूरे hindustan से जो नुमाइंदा जमातें आई उन सब ने इत्तेफाक राय से ये फ़ैसला किया है कि हमने जो कमेटी बनाई है उसको मौका दिया जाना चाहिए, वो तमाम पार्टियों से बात करे, अपनी शराइत रखे, और अगर वो हमारी शराइत और हिस्सेदारी देने को तैयार नहीं होते हैं तो हम अपना रास्ता खुद चुनने के लिए तैयार होंगे। छोटी-छोटी जमातों को मुत्तहिद करके, छोटी छोटी पार्टियों को मुत्तहिद करके हम इंशाअल्लाह तीसरा मोर्चा तैयार करने का काम करेंगे।
दिल्ली से Tehzeeb tv के लिए अब्दुल वाजिद की रिपोर्ट।
इन दिनों मुल्क में पार्लियामेंट का सरमाई इजलास चल रहा है। इसी बीच पार्लियामानी मेंबरों के सस्पेंशन से जुड़ी एक बड़ी खबर सामने आई है। आपको बता दें, एक बार फिर लोकसभा से 41 पार्लियामानी मेंबरों को मुअत्तल कर दिया गया है।
दरअसल संसद की हिफाजत में सेंध मामले को लेकर वजीर दाखिला अमित शाह के बयान की मांग कर रहा था। इस हंगामे के बीच कई सारे पार्लियामानी मेंबर चेयर का अपमान करते नजर आए। इसी वजह से आज लोकसभा से 41 पार्लियामानी मेंबरों को फौरी असर से सस्पेंड कर दिया, जबकि राज्यसभा से 8 पार्लियामानी मेंबर मुअत्तल किए गए हैं। इस तरह कुल उनचास पार्लियामानी मेंबर को सस्पेंड किया गया है। बता दें, मंगलवार 19 दिसंबर को लोकसभा में चल रहे सरमाई इजलास के दौरान जिन पार्लियामानी मेंबर को मुअत्तल किया गया है, उनमें congress के दिग्गज नेता शशि थरूर, सपा सांसद डिम्पल यादव, बीएसपी के दानिश अली, एसटी हसन, टीएमसी सांसद माला रॉय और एनसीपी एमपी सुप्रिया सुले नुमाया तौर पर शामिल हैं। बताते चले कि एक दिन पहले भी पार्लियामानी मेंबर की मुअत्तली हुई। इस दौरान रिकॉर्ड तोड़ बानवे लोकसभा और राज्यसभा के पार्लियामानी मेंबरों को मुअत्तल किया गया था। 18 और 19 दिसंबर के अब तक मुअत्तल हुए पार्लियामानी मेंबरों की तादाद बढ़कर 141 हो गई है।
congress सदर मल्लिकार्जुन खड़गे ने अपोजिशन के पार्लियामानी मेंबरान की मुअत्तली पर पीएम modi और वजीर दाखिला अमित शाह पर निशाना साधने के साथ ही कहा कि मुल्क के इतिहास में पहली बार इतने पार्लियामानी मेंबरों को मुअत्तल किया गया है। लोगों को डराकर जमहूरियत खत्म करना चाहते हैं।
कितने लोग एमपीज अपनी बात रखने के लिए कोशिश नहीं किए, लेकिन इस बार वो खुद ही modi और शाह दोनों नहीं आना चाहते सदन में, और वो बाहर लेक्चर दे रहे हैं। कोई भी वाराणसी जाते हैं, कभी अहमदाबाद जाते हैं, और aaj tak ये देश के इतिहास में पहली बार है कि आज कितने लोगों को उन्होंने सस्पेंड किया। ये डेमोक्रेसी के लिए अच्छा नहीं है, ये डराने की बात हो गई है, और ऐसा डराने के लिए, अ, लोगों को वो अपना डेमोक्रेसी खत्म करना चाहते हैं।
दिल्ली के शराब घोटाला मामले में ईडी ने वजीर आला अरविंद केजरीवाल को एक बार फिर नोटिस भेजा है। ईडी ने उन्हें नोटिस भेजकर 21 दिसंबर को पेश होने को कहा है। शराब घोटाला मामले में केजरीवाल को ये ईडी का दूसरा समन है।
इससे पहले केजरीवाल को पूछताछ के लिए ईडी ने 2 दिसंबर को भी नोटिस भेजा था, लेकिन अरविंद केजरीवाल ने नोटिस को गैर कानूनी बताकर नोटिस वापस लेने की मांग की थी। वो ईडी के सामने पेश नहीं हुए थे। ईडी ने केजरीवाल को ये समन ऐसे वक्त में भेजा है जब वो 10 दिनों के लिए विपश्यना के लिए जा रहे हैं। वो 19 दिसंबर को विपश्यना के लिए रवाना होंगे।
कहा जा रहा है कि केजरीवाल हर साल विपश्यना का 10 दिन का कोर्स करने के लिए जाते हैं। इस साल भी वो 19 से 30 दिसंबर तक विपश्यना में रहेंगे। सीएम केजरीवाल को ईडी ने पीएमएलए के तहत समन जारी किया है। ईडी के चार्जशीट में कई बार सीएम केजरीवाल का नाम है। आरोप है कि जब एक्साइज पॉलिसी 2021 से 22 तैयार की जा रही थी, तब कई आरोपी केजरीवाल के राब्ते में थे।
bjp के सीनियर नेता लाल कृष्ण आडवाणी और डॉक्टर मुरली मनोहर जोशी को राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा का न्योता मिल चुका है।
विश्व हिंदू परिषद के लीडरों ने उनके घर पहुंचकर उन्हें न्योता सौंपा। इस बात की इत्तला खुद वीएचपी के बैनुल अकवामी वर्किंग सदर आलोक कुमार ने दी। विश्व हिंदू परिषद ने बयान जारी कर कहा कि राम मंदिर तहरीक के पुरोधा लाल कृष्ण आडवाणी और डॉक्टर मुरली मनोहर जोशी को अयोध्या में 22 जनवरी को राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा तकरीब में आने का न्योता दिया गया है। न्योता देते समय राम जन्मभूमि तहरीक के बारे में भी बात हुई। दोनों सीनियर लीडरों ने कहा कि वो आने की पूरी कोशिश करेंगे। बता दें कि 22 जनवरी को खुद वजीर आजम नरेंद्र modi प्राण प्रतिष्ठा तकरीब में मेहमान खुसूसी के तौर पर शामिल होने वाले हैं। ऐसे में सारी तैयारियों को जल्द से जल्द पूरा किया जा रहा है।
अयोध्या में राम मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा के लिए सैकड़ों लोगों को न्योता भेज दिया गया है। 22 जनवरी को राम मंदिर में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा की जाएगी।
वहीं इस बीच राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट के जनरल सेक्रेटरी चंपत राय ने bjp के सीनियर लीडर लाल कृष्ण आडवाणी, मुरली मनोहर जोशी से दरख्वास्त की है कि वो राम मंदिर की इफ्तिताही तकरीब में शामिल न हो। जी हां, आपको बता दें कि उन्होंने बीते रोज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान दोनों लीडरों की बढ़ती उम्र और सेहत को ध्यान में रखते हुए उनसे प्राण प्रतिष्ठा तकरीब में शामिल न होने की बात कही। क्या कुछ कहा उन्होंने, आपको सुनवाते हैं।
आडवाणी जी का होना अनिवार्य है और हम ये भी कहेंगे वो कृपया ना आवे। आपको मालूम है कि नहीं, आप आडवाणी जी को देखा भी है कि नहीं? आडवाणी जी की आयु में आप पहुंच पाएंगे कि नहीं पहुंच पाएंगे? डॉक्टर जोशी से मेरी स्वयं वार्ता हुई और मैंने यही कहता रहा फोन पर, आप मत आइए, और वो जिद करते रहे मैं आऊंगा। मैं नहीं समझता कि मेरे से ज़्यादा संबंध आप में से किसी के हैं क्या, जितने मेरे उनसे संबंध हैं। और मैं बार बार निवेदन करता रहा, गुरुजी आप मत आइए, आपकी आयु, सर्दी, आपने घुटने बदलवाए हैं। वो कहते नहीं मैं आऊंगा। हरी इच्छा बलवान।
अयोध्या के राम मंदिर में 22 जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा की जाएगी। प्राण प्रतिष्ठा की तकरीब में पीएम modi बतौर मेहमान खुसूसी के रूप में शामिल होंगे। प्राण प्रतिष्ठा के लिए अयोध्या में तैयारियां जोरों पर चल रही हैं। पीर को प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान ट्रस्ट के जनरल सेक्रेटरी चंपत राय ने इस बारे में इत्तला दी।
उन्होंने कहा कि पीएम modi 11 बजे राम जन्मभूमि के अहाते में दाखिल होंगे। उसके बाद साढ़े ग्यारह बजे तक वो भगवान रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के लिए पहुंचेंगे।
चीन के उत्तर पश्चिमी इलाके में सोमवार रात आए भूकंप ने भारी तबाही मचा दी है। आपको बता दें, इस भूकंप में मरने वालों की तादाद बढ़कर 111 हो गई है।
जानकारी के मुताबिक उत्तर पश्चिमी चीन के गांसू और किंघई इलाके में सोमवार देर रात करीब 12 बजे 6.2 तीव्रता के भूकंप के झटके महसूस किए गए। भूकंप के झटकों से कई घर और सड़कें टूट गईं। गौरतलब है कि भूकंप के बाद पूरे इलाके में बिजली और संचार लाइनें ठप हो गईं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इस भूकंप में अब तक तकरीबन 111 लोगों की मौत हो चुकी है। देर रात आए भूकंप में गांसू प्रांत में 100 लोगों की जान गई है, जबकि उसके पड़ोसी किंघई प्रांत में 11 लोग मारे गए। वहीं चीन के सदर जमहूरिया शी जिनपिंग ने भूकंप के ताल्लुक में जरूरी हुक्म जारी किए। राष्ट्रपति जिनपिंग ने कहा कि बचाव काम तेज किया गया है और मुतासिर लोगों के पुनर्वास के लिए जरूरी कदम उठाए जा रहे हैं। उन्होंने आगे ये भी कहा कि लोगों को महफूज बचाना जरूरी है। आपको बताते चले, भूकंप के साथ साथ इस इलाके में पड़ रही जबरदस्त ठंड ने भी लोगों की मुश्किलें बढ़ा दी हैं। चीन मौसम साइंसी इंतजामिया ने कहा कि इलाके में रात का न्यूनतम तापमान सिफर से 15 से 9 डिग्री सेल्सियस हो गया है।